हेलो my dear ones, आज इस वीडियो में एक केस डिस्कस करने वाली हूँ। ये लड़का जो बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव और इतना ज़्यादा चिड़चिड़ा हो गया था, इतना नेगेटिव हो गया था दुनिया को लेकर, अपनी ज़िंदगी को लेकर, घर वालों को लेकर, कि बिल्कुल ऐसा लग रहा था कि जैसे ज़िंदगी ख़त्म हो गई है, अब कुछ बचा ही नहीं है, क्या करना है जीकर, क्या करना है सुधर कर, लोग ऐसे ही हैं, दुनिया ऐसी ही है। बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी अंदर आ गई थी और इतनी ज़्यादा नेगेटिविटी, इतनी ज़्यादा परेशानी आ गई थी इसकी ज़िंदगी में कि इसने दो बार अपने जीवन को ख़त्म करने की भी सोचा। लेकिन कहते हैं ना कि ईश्वर की मर्ज़ी सर्वोपरि, ईश्वर ने जिसको जीवन दिया है, आप लाख कोशिश कर लो, आपको जीना ही है। तो बिल्कुल ऐसा ही हुआ कि दो बार इस तरह से अटैम्प्ट करने के बाद भी इसको आसानी से बचा लिया गया और फिर बहुत ही मुश्किल से सबकी बात नकार दी, लेकिन सिर्फ एक मामा थे जिन मामा की बात कुछ समझ में आ गई कि बेटा एक बार इलाज कराओ, देखो क्या पता तुम्हारी ज़िंदगी कुछ बदल जाए। तो मन तो नहीं था, पता नहीं कैसे, जब कहते हैं ना कि कुछ ठीक होना होता है तो ईश्वर किसी न किसी के अंदर आ जाते हैं और ऐसे मदद कर जाते हैं। तो ऐसे ही मानिए कि इनके मामा जी के रूप में वो इनके सामने आ गए कि उनके अंदर जैसे ईश्वर आए और कुछ बोले कि और उस लड़के की बुद्धि में आ गया कि चलो एक बार मैं जो है ना अपने जीवन को मौका देता हूँ। तो अब जब इससे बात हुई तो पता चला कि बचपन में इसको बहुत ही ज़्यादा बुली किया गया। बुली किस किस ने किया? फैमिली मेम्बर्स ने भी किया। हाँ जी, फैमिली मेम्बर्स भी करते हैं। क्या था, ये बच्चा बचपन से ही थोड़ा गोलू मोलू था, थोड़ा वेट ज़्यादा था। आप एक बात बताइए, कोई बच्चा अगर थोड़ा सा मोटा है लेकिन उस बच्चे को आप बार बार ऐसे बोलते रहेंगे हाथी जैसा है, हाथी जैसा है, हाथी जैसा है, कितना खाता है, हर समय खाता रहता है। और कई बार घर के ही कुछ लोग आप शब्द इस तरीके से बोलते रहेंगे कि सुअर के जैसा मुंह मारता रहता है। तो ये कितने गंदे शब्द हैं कि किसी बच्चे को आप इस तरीके के शब्द कह रहे हैं। ये मतलब बच्चों की इज्जत नहीं होती है क्या? क्या बच्चों को किसी भी तरीके का सम्मान पाने का अधिकार नहीं होता है? या आपको किसने राइट दिया होता है कि आप इतने बड़े हुए हैं तो आप किसी भी तरीके के अपशब्द यूज़ कर सकते हैं किसी के लिए भी? तो इस बच्चे को इस तरीके से कभी हाथी कभी सुअर इस तरीके से बोल दिया जाता था। अब आप समझ ही गए होंगे कि परिवार के लोगों का पढ़ाई लिखाई का स्तर कैसा रहा होगा, क्योंकि पैसा सारी अकल तो देकर जाता नहीं है। तो पैसे वाला होना और अक्लमंद होने में काफ़ी फ़र्क होता है।
तो अभी इस बच्चे को हाथी सुअर जैसा अपने घर से ही बोला जाता था और ये मोटा था, तो थोड़ा हेल्दी होने की वजह से हीन भावना भी थी। घर में ही इस तरीके से खाने पीने को लेकर टोका टाका जाता था, कुछ बोले बच्चा रोए तो भी मार पिटाई हो जाती थी। इस तरीके का एनवायरनमेंट था घर में। तो अंदर अंदर घुटन पैदा हो गई, अंदर अंदर इन्फीरियरिटी पैदा हो गई और दिमाग में बैठ गया कि मैं तो बहुत ज़्यादा मोटा हूँ, भद्दा दिखता हूँ। तो स्कूल में जब जाता था तो देखिए बच्चे तो बच्चे हैं, अब स्कूल में और बच्चे भी ऐसे चिढ़ा देते हैं, ओ मोटे, चल मोटे, यहाँ मोटे, इस तरीके की बातें इसको बोल दी जाती थी। अब वहाँ पर स्कूल में भी परेशानी है बच्चे को, घर में भी आकर परेशानी हो रही है, कह सकता नहीं है क्योंकि घर वाले सिंपल से ऐसे बोल देते थे, मोटे को मोटा ही तो कहेंगे और क्या कहेंगे तुझे, हाथी जैसा तो तू हो रहा है। तो इस तरीके से जब इसको ऐसे बार-बार सुनने को मिलता था तो बच्चे के दिमाग में ये बातें बैठती गई कि कोई मेरा नहीं है, कोई मुझे नहीं समझ रहा है। स्कूल में भी सब लोग चिढ़ाते हैं और इसके अंदर किसी का सामना करने की कोई हिम्मत नहीं थी, क्योंकि घर का अनुभव कैसा था कि जब भी कुछ बोलने की कोशिश की तो पिटाई हो गई। तो अब इसका दिमाग ऐसे काम करने लगा कि जैसे घर में मेरी नहीं चलती है, पिटाई हो जाती है, तो फिर बाहर भी वाले भी ऐसे ही करेंगे। तो वहाँ पर भी दबना शुरू कर दिया, घर में भी दबना शुरू कर दिया, तो अंदर डर बैठता गया। अब जब तक आप किसी को फिट रहने के लिए कुछ हेल्प नहीं करेंगे कि बेटा आप ऐसे एक्सरसाइज कर सकते हो या खाने पीने की आदतें उसकी सुधरवाने में मदद की जाती, लेकिन उस तरफ तो फैमिली का ध्यान नहीं था। सिर्फ बोल बोल कर इस तरीके से आप किसी को पतला तो कर नहीं सकते। और फिर घर में जंक फूड के पैसे कहाँ से आ रहे हैं? घर में जंक फूड या कुछ भी ऑयली फूड है वो सब आप ही तो बना कर दे रहे हैं। बच्चा थोड़ा ना अपने लिए किचन में जाकर बनाएगा, बच्चा थोड़ा ना मार्केट से कहीं से भी कुछ भी फूड उठा कर ले आएगा। तो प्रोवाइड तो आप ही कर रहे हैं उसे। एक तरफ आप उसको इस तरीके से बुली कर रहे हैं, एक तरफ आपके घर में ऑयली खाना हर दिन बनता है या जंक फूड इतना ज़्यादा आता है। तो यहाँ पर जो पेरेंटिंग की फॉल्ट्स थे उस वजह से इस बच्चे के बचपन पूरी तरीके से ख़राब होता चला गया और इसके अंदर इन्फीरियरिटी बढ़ती गई। अब एट्थ क्लास के बाद जब इसको ज़्यादा तकलीफ़ होने लगी तो ये स्कूल जाने से मना करने लगा कि मुझे तो स्कूल नहीं जाना है, क्योंकि स्कूल जाने से वहाँ पे बच्चे चिढ़ाते थे, इसके अंदर सामना करने की हिम्मत नहीं थी, क्योंकि शरीर मोटा होने से हिम्मत थोड़ा ना आ जाती है किसी का सामना करने की। तो उसके अंदर और इन्फीरियरिटी इन्फीरियरिटी हो गई। अब ये एक और घर वालों को मुद्दा मिल गया कि अच्छा वैसे ही तुम्हारी शक्ल अच्छी नहीं है तो अब तुम्हारी अकल भी कम रह जाएगी, तो ना शक्ल ना अकल करेंगे क्या तुम्हारा, तो तुम पढ़ाई भी नहीं करोगे। तो वहाँ पर भी समझने के बजाय किसी ने इसी तरीके के ताने देने, अपशब्द कहने या फिर पिटाई कर देना, ये सब चीज़ें चालू रखा। तो धीरे धीरे इस बच्चे के अंदर वो जो सप्रेशन था वो एग्रेशन में कन्वर्ट हो गया, एनर्जी इसकी पूरी इस तरीके से कन्वर्ट हो गई। क्योंकि अगर आप ज़रूरत से ज़्यादा किसी को सताओगे तो उसके अंदर जो दमन होगा ना, वो जब बच्चा बड़ा होगा जब वो अपनी टीन एज में आएगा, जब उसके अंदर साइकोलॉजिकल फिजिकल चेंजेस आएंगे, हार्मोनल चेंजेस इतने आएंगे, तो उस टाइम पर उसकी एनर्जी किस तरीके से कन्वर्ट होगी, वो दब्बू बनेगा या वो फिर बहुत ज़्यादा भड़काऊ बन जाएगा। ये पर्सन टू पर्सन उसकी बॉडी टाइप पर, उसकी पर्सनालिटी टाइप पर डिपेंड करता है। तो जब वो बच्चा और बड़ा हुआ, चौदह पंद्रह साल की उम्र तक आते आते उसके अंदर इतना गुस्सा भर गया, इतना गुस्सा भर गया, जो एक दब्बू बच्चा था बिल्कुल ही, अब उसके अंदर इतना गुस्सा आ गया कि सबने मुझे बहुत सताया ना, अब छेड़ कर दिखाओ कोई। और उसने अपने घर वालों को उल्टे सीधे जवाब देने शुरू कर दिए। कोई अगर उसको मारता तो हाथ पकड़ लेता, काट लेता, बुरी तरीके से इस तरीके से व्यवहार करना शुरू कर दिया। तो अब ये सब चीज़ें और भी ज़्यादा घर की स्थिति बिगड़ गई और इससे घर वालों ने अपनी पिटाई का लेवल बढ़ा दिया। एक बार उसके फादर ने बेल्ट निकाल कर उसको इतना ज़्यादा मारा, इतना ज़्यादा मारा, उसको हद से ज़्यादा उसकी पिटाई कर दी। तो इस तरीके के उसके साथ और ज़्यादा जब घटनाएं होने लगी तो उसके मन में और जहर भरता चला गया परिवार वालों के लिए। और ये और उसके मन में एक ये रहता कि थोड़ा सा बड़ा और हो जाऊँ फिर बताऊँगा इन लोगों को, थोड़ा सा बड़ा हो जाऊँ फिर बताऊँगा इन लोगों को। इस तरीके से उसके अंदर वो भर गया। स्कूल तो उसने एट्थ क्लास के बाद छोड़ ही दिया। उसके बाद घर का इस तरीके का माहौल, अच्छा परिवार में काफ़ी पैसा वगैरह था, ये था, तो घर वालों को भी इतनी टेंशन नहीं हुई कि ठीक है नहीं जा रहा, नहीं पढ़ रहा, कोई बात नहीं, बिजनेस में लगा देंगे, हो ही जाएगा। लेकिन उन्होंने कभी भी उसके इमोशंस पर, उसकी साइकोलॉजी पर, उसके किसी भी तरीके से उससे बैठकर बात करने पर कभी भी इस एरिया में कोई ध्यान नहीं दिया। बस उनको तो बातों से संभालना या फिर मार पिटाई से संभालना, बस यही तरीका आता था कि ऐसे संभालो किसी को, कुछ कुछ बुरा बुरा बोलो तो वो सुधर जाएगा, या फिर उसकी पिटाई विटाई कर दो तो वो सुधर जाएगा। और इससे कुछ सुधर नहीं रहा था, दिन ब दिन हालात बिगड़ रहे थे। एक दिन क्या हुआ कि उसके पापा उसे किसी बात पर डांट रहे थे। अब वो पहले से गुस्से से भरा हुआ था, तो कहते हैं ना जब कोई गुस्से से बहुत भरा हुआ होता है तो एक मौका ऐसा आता है कि वो बिल्कुल फट जाता है। तो ऐसा ही उस दिन हुआ कि उसके पापा तो उसको डांट वाट कर चले गए। वहाँ पर उसकी मम्मी थी और उसकी मम्मी उससे आके बोलने लगी, तुझे भी रोज़ गालियाँ खाने में मज़ा आता है, तुझे भी रोज़ डांट सुनने में मज़ा आता है, इस तरीके से। और उसके अंदर इतना गुस्सा था कि उसने ज़ोर से अपनी मम्मी को धक्का दे दिया और ज़ोर से मम्मी को धक्का दे दिया, उनको भी खूब भला बुरा गालियाँ देने लग गया और बोलने लगा कि तुम लोगों की वजह से मुझे बर्बाद करा है, और तू तड़ाक पे गालियाँ और तू तड़ाक माँ को, इस तरीके से। और इसने जिस तरीके से धक्का दिया उसकी मम्मी के काफ़ी चोट लग गई। अब ये सब बातें उसके पापा को शाम को पता चली तो उसके पापा ने और भी ज़्यादा उसको मारा पीटा और उसको फिर रिहैब सेंटर में डाल दिया गया कुछ दिनों बाद कि इसको अब घर में नहीं रखा जा सकता है, ये बिल्कुल ही एग्रेसिव हो गया है, बिल्कुल आवारा हो गया है, पागल हो गया है, इस तरीके से उसको करके उसको किसी से पता करके रिहैब सेंटर में डाल दिया गया।
कि वहाँ पर वो रहेगा, इतना एग्रेशन और ये सब चीज़ के अंदर है कि वहाँ रहेगा तो ये सुधर कर आएगा वहाँ से। अब कोई भी इंसान है इस तरीके से अगर आप उसे और घर से दूर कर दोगे, उसके अंदर पहले से आपके लिए नफ़रत है, तो वो इंसान सुधर कर नहीं आएगा, वो वहाँ पर जाकर और ज़्यादा घुट जाएगा, उसके अंदर और गुस्सा बढ़ जाएगा। अब वहाँ पर जहाँ पर उन्होंने उसको डाला था तो वहाँ पर मजबूरी हो गई कि वहाँ पर इतना डिसिप्लिन और इतना निगरानी में रखते थे कि उसके लिए किसी भी तरीके से कुछ करना नहीं है। वहाँ पर रिहैब सेंटर्स अलग-अलग जिस तरीके के होते हैं, तो कुछ रिहैब सेंटर्स में बच्चों के साथ बड़ी मार पिटाई भी होती है, उनको बहुत तरीके से टॉर्चर किया जाता है, उनसे ऐसे ऐसे काम कराए जाते हैं जो उनको कभी पसंद ही नहीं होते करने। तो बहुत ही अलग तरीके से वहाँ पे ट्रीटमेंट होता है। वहाँ पर भी एक सख्ती के माहौल में रखकर वो सुधारना चाहते हैं। वहाँ पर भी बच्चों की साइकी पर या कोई भी पर्सन है जैसे रिहैब सेंटर में जिस भी पर्पज़ से वो आया है तो उसको सुधारने की बजाय एक डिसिप्लिन से बस आ, मतलब डायरेक्टली ऐसे सुधारा जाता है। ये नहीं कि उसके अंदर डीप में जाएं, उसके इमोशंस को समझें, उसको अच्छे से काउंसिल करें। इसके अलावा उसको डायरेक्ट बस डिसिप्लिन से सुधारने की कोशिश की जाती है। तो वो कहाँ सुधरने वाला था, उसको एक दिन मौका मिला, वो वहाँ से भाग गया। अब भाग गया तो ये भी घर वालों के लिए और वो हो गया, और भाग कर ये हुआ कि जाता कहाँ जाता, कुछ दिनों तक गायब रहा, लेकिन जब बिल्कुल ही नहीं बाहर गुजारा हो रहा था तो वापस से फिर घर पर आ गया। वहीं से फिर वो परेशानी हो गई घर वाले, क्योंकि पहले ही बौखलाए हुए थे और बहुत वो हो रहे थे। तो इस तरीके से सिलसिला चलता रहा और उस बच्चे के शुरुआती 19 साल इसी तरीके से निकलते चले गए। अब 19 साल किसी इंसान को इतना ज़्यादा टॉर्चर किया गया हो तो आप ये सोचिए कि क्या होगा उसकी ज़िंदगी में। उसके सबके लिए नेगेटिव बिलीफ बन चुके थे, घर वालों के लिए, दुनिया के लिए, सब फ्रेंड्स के लिए। उसका कोई अपना नहीं था, उसको बहुत ही भयंकर ट्रस्ट इश्यूज डेवलप हो गए थे, उसको किसी पर कोई विश्वास नहीं रहा था, उसे कोई अपना नहीं लगता था। और उसको अब धीरे धीरे ये लग रहा था कि मैं किसी भी तरीके से कुछ भी ठीक नहीं कर पाऊँगा, मुझे मर जाना चाहिए। तो अब उसने क्या किया, एक दिन अपना हाथ काट लिया। अब हाथ काट लिया उसने तो वो कट तो लगा, लेकिन इतना डीप कट नहीं लगा कि उसकी जान चले जाए। घर वालों ने देख लिया, बचा लिया गया। ये घर वालों के लिए एक अलार्मिंग साइन था, लेकिन वो अलार्म बस धीरे से बजा। उसके बाद भी किसी ने ध्यान नहीं दिया, क्योंकि उनको तो ये था कि ये तो बिल्कुल ही नालायक और ऐसा हो गया आवारा, तो शायद कहीं ना कहीं इतनी परवाह भी नहीं थी। फिर कुछ दिनों तक एपिसोड चला इस तरीके से। फिर एक दिन उसने फांसी लगाने की कोशिश करी कि चलो भाई मैं दुनिया से चला जाता हूँ इस तरीके से। लेकिन वहाँ पर भी कहते हैं ना, जब ईश्वर चाहते हैं कि आप ज़िंदा रहो और आपकी ज़िंदगी में बहुत बड़ा बदलाव आने वाला है, तो आपका हर अटैम्प्ट फेल हो जाता है। तो वो भी एक फेलियर अटैम्प्ट हो गया। तो वहाँ पर भी उसको पकड़ लिया गया और इनिशियली उसको बचा लिया गया। तो अब सब कुछ ऐसा हो गया था, तो उसको ये लग रहा था ना मैं मर सकता ना मैं ज़िंदा रह सकता, मैं करूँ तो क्या करूँ। बहुत ही ज़्यादा बुरी कंडीशन में बस दिन कट रहे थे, खाना पीना सोना, और या तो रोज़ किसी से लड़ाई हो जाना या फिर अकेले पड़े रहना।
तो ये सब कुछ इस तरीके से ऐसा हो रहा था। अब क्या हुआ कि ना तो वो अपने सगे चाचा की सुनता था, ना सगे मामाओं की सुनता था, वो किसी की नहीं सुनता था। तो वहाँ पर एक दिन उनके घर पर उसके मामा के साथ उनके एक फ्रेंड आए, जिनको बच्चे मामा ही कहते हैं, और वो पहले भी कभी आते थे, लेकिन घर वालों ने क्योंकि छुपाया और बाहर वालों के सामने ऐसे सारी बातें कही नहीं जाती हैं, तो उनकी नॉलेज में कभी आया नहीं था। लेकिन इस बार जब वो आए उसके मामा के साथ, उनके काफ़ी क्लोज फ्रेंड थे और वो भी उनको मामा ही कहते थे, तो उस बार उनके सामने वो सारी बातें खुलकर आ गई। तो वहाँ पर उन्होंने उससे मिला कि ठीक है कि अगर ये किसी की बात नहीं मान रहा, मुझे भी एक मौका दो, मैं इसको कुछ समझाने की कोशिश करता हूँ। तो उन्होंने समझाने की कोशिश करी, फेलियर अटैम्प्ट रहे चार पांच बार, लेकिन वो इंसान भी बड़े गजब के निकले कि उन्होंने गिव अप नहीं किया। उन्होंने कहा कि चार पांच बार दस बार नहीं समझेगा, लेकिन मैं समझाता रहूँगा। और जब वो लगातार कोशिश करते रहे तो दस बारह बार बात करने के बाद उन्होंने उसको इस बात के लिए राज़ी कर लिया कि तेरे साथ बहुत बुरा हुआ है, सब कुछ ऐसा है, लेकिन फिर भी तू मेरे कहने से एक मौका दे, तू किसी से बात कर अपने मन की, जो भी तेरे मन में ये बातें हैं, सब कुछ शिकायतें हैं, तू किसी से कह और अब तो अपनी ज़िंदगी संभाल। इस तरीके से उन्होंने समझाने की कोशिश करी। तो पता नहीं, जब कहते ना भगवान ने कुछ ऐसा बुद्धि करी उसकी कि उसको ये बात समझ में आ गया। तो उसने मेरे पास मिलने से पहले भी बहुत जगह अलग-अलग लोगों से बात की, ट्राई किया, लेकिन शायद कहीं पर भी कोई ऐसी बात नहीं बन पाई, तभी वो केस मेरे पास भी आया। तो जब मेरे पास वो केस आया इस तरीके से और ये सब चीज़ें जो भी मैंने आपके साथ शेयर की हैं, इस सब के बाद उसकी कहानी पूरी जब सुनी कि बचपन से लेकर उन्नीस साल तक उसके साथ क्या-क्या हुआ है, तो वास्तव में उसके साथ बहुत ही गलत हुआ हुआ था। लेकिन अब गलत हुआ हुआ था तो उस चीज़ के रीइंफोर्समेंट से कुछ नहीं है। हाँ, लेकिन उस चीज़ को एक्नॉलेज करना भी बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर आप उसको बोलो कि नहीं इसमें कौन सी बड़ी बात है, इसमें कोई परेशान होने की बात है, ऐसे तो माँ बाप कह ही देते हैं ये है, तो वो फ़ौरन आपसे डिस्कनेक्ट हो जाएगा, क्योंकि उसे लगेगा कि मेरा तो थेरेपिस्ट भी नहीं समझ रहा कि मुझ पे क्या बीती है या क्या अभी भी बीत रही है। तो वहाँ पर उसको एक्सेप्ट करना, उसके पेन को, ये चीज़ को एक्नॉलेज करना कि यस, हम आपके पेन को समझ सकते हैं कि जो भी वो पीरियड रहा काफ़ी तकलीफ़ वाला था और आपको इस तरीके के इमोशंस फील होते हैं, आपके अंदर ये होपलेसनेस है, नेगेटिव व्यूज़ बन गए हैं और ये सब चीज़ें, उसको एक्सेप्ट करना कि जो वो कह रहा है उसके इमोशंस को वैलिडेट करना, लेकिन साथ ही साथ फिर उसकी एनर्जी को शिफ्ट भी करना, उसके फोकस को शिफ्ट भी करना, उसको एक डिफरेंट व्यू से दुनिया को देखने में, लोगों को देखने में भी मदद करना। अब घर में जो टॉक्सिन्स लोग, जो टॉक्सिक लोग हैं, तो उनको तो एकदम से नहीं बदला जा सकता, लेकिन आप अपने आप को बदल सकते हैं। किस तरीके से आप अपनी लाइफ को अब एक डिफरेंट डायरेक्शन दे सकते हैं, कौन-कौन सी आदतों को चेंज कर कर किस तरीके से आप घर वालों के साथ, अगर आप उन्हीं टॉक्सिक लोगों के साथ रहेंगे जिनको बिल्कुल भी इस तरीके की समझ नहीं है, तो किस तरीके से आप उनके साथ एक मिनिमम कम्युनिकेशन के साथ और एक ऐसा रिलेशन रख के जिसमें काफ़ी बाउंड्रीज हो, जिसमें आप अपने आप को प्रोटेक्ट रख सकें, किस तरीके से आप अपनी लाइफ को एक ऐसे लेवल पर ले आएँ जहाँ पर आप इंडिपेंडेंट हो जाएं, इमोशनली स्ट्रांग हो जाएं, फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट हो जाएं और आपके अंदर के ये जो पेन है इसको रिलीज़ करके आप एक नई स्टार्ट करें। तो इस लेवल पर लेकर उनको आया है और इस लेवल पर आने के बाद फिर आप डिसाइड कीजिएगा कि आपको उन्हीं लोगों के साथ रहना है या अगर वो लोग ऐसे ही टॉक्सिक हैं और ऐसे ही बने रहेंगे और वो अपने आप को चेंज करने के लिए तैयार नहीं है, तो कॉन्फिडेंस गेन करने के बाद, इंडिपेंडेंट होने के बाद, फाइनेंशियल स्ट्रेंथ के बाद आप अपनी चॉइस से अपना प्लेस भी चेंज कर सकते हैं, ताकि रोज़ रोज़ वो टॉक्सिक लोगों की बातें, उनका टॉर्चर से आप बच जाएं और आप अपनी लाइफ को स्मूथली चला पाएँ। लेकिन अभी आप एक ऐसी पोजीशन में हैं जहाँ पर आप इंडिपेंडेंट, आपकी कोई भी अभी वर्थ नहीं है। आप क्या करेंगे? आप कुछ भी नहीं कर सकते। ये तो थैंकफुली ये है कि कोई ऐसा पर्सन भगवान बन के आपकी लाइफ में आ गया जो आपका इलाज करा रहा है, जो आपको होप दे रहा है कि हाँ, कि कोई इंसान से आप बात करो और आप ज़रूर ठीक हो जाओगे। तो आप जो है ना अभी इस पोजीशन में नहीं हो कि आप सारे टॉक्सिक लोगों से एक साथ डिस्कनेक्ट हो जाओगे, लेकिन धीरे धीरे अपने आप को पोजीशन में लेकर आओ, क्योंकि कमल भी कीचड़ में खिलता है। तो कुछ टाइम तक ये घर की मैस, इस कीचड़ में आपको डले रहना है, वहीं पर पड़े रहना है। लेकिन आपको जैसे कमल निकल कर आता है कीचड़ में से, ऐसे ही आपको अपना कॉन्फिडेंस, पर्सनालिटी, अपने अंदर वो सारी स्ट्रेंथ गेन करनी है, अपने पेन को रिलीज़ करना है, अपने आप को you know like एक फाइनेंशियल स्टेबिलिटी देनी है। तो आपको कुछ टाइम तक उन लोगों का टॉक्सिक बिहेवियर हो सकता है ऐसे ही बर्दाश्त करना पड़े, और बस आपको कैसे अपने आप को प्रोटेक्ट करना है, कैसे बाउंड्रीज में रखना है, ये सब स्किल्स तो आप सेशंस में सीख ही लेंगे। सो जब इस तरीके से एक्सेप्ट किया गया किसी को, तो वहाँ पर उसको पहली बार ये एहसास हुआ, क्योंकि उसने मुझे बताया कि पहले एक दो लोगों से जब उसने बात की थी तो उन्होंने डायरेक्टली यही कि पेरेंट्स तो पेरेंट्स हैं, पेरेंट्स जो भी करते हैं आपके भले के लिए करते हैं और पेरेंट्स को माफ़ कर दो, डायरेक्ट ऐसे बोल दिया होगा। तो उसको वो बात समझ में ही नहीं आई कि अच्छा इतना बुरा बुरा मेरे साथ किया बचपन से लेके अब तक, मुझे इतना मारा पीटा, गाली गलौज करी, और मैं उन लोगों को भूल जाऊं, एकदम से माफ़ कर दूं, या फिर ऐसे कि पेरेंट्स तो ऐसे करते ही हैं, भले के लिए करते हैं, इस तरीके से कैसे, मतलब वो कन्विंस ही नहीं हो पा रहा था इस बात से। तो इसलिए उसकी कनेक्टिविटी शायद कहीं बन नहीं पाई। और फिर जब यहाँ पर उसको एक्सेप्ट किया गया पहले कि हाँ, जो आप पर बीती है वो वास्तव में गलत हुआ है और आपके इमोशंस की कद्र है, वहाँ पर जब इस तरीके से एक्सेप्ट किया गया तो उसको पहली बार ऐसा फील हुआ कि हाँ, कोई तो है जो मुझे समझ रहा है कि हाँ मेरे साथ कुछ गलत हुआ है। ये नहीं है कि बस माँ बाप को भगवान मानो और मना कर दो। नहीं जी, माँ बाप भी इंसान ही होते हैं, माँ बाप से भी गलतियाँ हो जाती हैं और जिसने गलत किया है तो किया ही है गलत।
तो वहाँ पर चीज़ों को बहुत तरकीब से समझाना होता है, क्योंकि एक इंसान ऑलरेडी इतना इमोशनली हर्ट है, अगर आप उसे एक्सेप्ट नहीं करोगे, आप उसके इमोशंस को वैलिडेट नहीं करोगे, तो वो पर्सन तो फिर कभी भी किसी पे ट्रस्ट ही नहीं कर पाएगा ना, कैसे ओपन अप होगा। तो सबसे पहले एक्सेप्टेंस से फिर उसको एक्सप्रेशन मोड में लाया गया, फिर उसको धीरे धीरे उसके व्यूज़ चेंज किए गए, उसके अंदर जितना पेन था हिप्नोसिस से रिलीज़ कराया गया, पास्ट की मेमोरीज़ को फेड किया गया, फिर उसको डिफरेंट सीबीटी से नया व्यू दिया गया, डीबीटी से उसके इमोशंस की स्ट्रेंथ दी गई उसको, NLP की टेक्निक्स यूज़ की गई उस पर, उसका लाइफस्टाइल जो कि बहुत ही ज़्यादा ख़राब था। और जब वो मेरे पास आया था तो 138 केजी उसका वेट था, 138, कैन यू बिलीव कि काफ़ी ज़्यादा वेट होता है, 138 किलो वज़न। तो 138 किलो वज़न वाला इंसान अभी 90 केजी पर आ गया है। और अभी मतलब उसके अंदर के जितना पेन था, जितना उसका सारा नेगेटिव नज़रिया बन गया था लोगों के लिए, दुनिया के लिए, अपने लिए, वो सब चीज़ें उसने बहुत मेहनत से बदल ली हैं। और अभी वो लगा तो अपने फादर के बिजनेस में ही है इनिशियली, लेकिन उसका प्लान ये है कि कुछ सालों में वो अपने फादर से अलग अपना बिजनेस भी खड़ा कर लेगा। लेकिन एक एट्थ क्लास तक पढ़ा हुआ बच्चा और अभी अपने फादर के बिजनेस में कर पा रहा है, अपने आप को प्रोटेक्ट करना आ गया, क्योंकि फादर अभी भी ऐसे ही अब्यूजिव है, अभी भी घर में ऐसा ही एटमॉस्फेयर है, लेकिन उसको समझ में आ गया है कि किसका क्या पैटर्न है, किस तरीके से टैकल करना है, किसको दिल पे लेना है, किसको नहीं लेना है, सब चीज़ें समझ में आ गई है और अपने आप को स्टेबल करने के लिए और मेहनत करने के लिए सब चीज़ तैयार है। तो जब किसी की ज़िंदगी में इतना कुछ बुरा हो सकता है और उसके बाद भी वो एक नई ज़िंदगी शुरू कर सकता है, तो आप में से बहुत सारे लोग जो ये वीडियोस देख रहे हैं उनकी लाइफ में तो इतनी प्रॉब्लम भी नहीं होगी। लोग छोटी-छोटी प्रॉब्लम से बिल्कुल हार कर बैठ जाते हैं, थक जाते हैं और बिल्कुल ही इतना निराश हो जाते हैं। सो, ये सारी वीडियोस बनाने का ये पर्पस है कि आप प्लीज़ निराश होने की बजाय आशा को चुनिए, क्योंकि इस दुनिया में हर चीज़ जो आपके मन के स्तर पर है उसको बदला जा सकता है। आपकी सोच बदल के, आपके व्यवहार को बदल के, आपके सारे एहसास बदल जाएंगे, आपकी पूरी ज़िंदगी बदल जाएगी। हारना कोई सोल्यूशन नहीं है, आपको बस अपनी ज़िंदगी की कमांड अपने हाथों में लेनी है। जिस तरीके से आप देखिए 138 केजी से 90 केजी पर आना और अभी स्टिल उसकी वो जर्नी चालू है कि और रिड्यूस करना है मुझे। वो हर दिन अपने आप को स्ट्रेंथ कर रहा है, उसके सेशंस ओवर हो गए हैं, वो बहुत ही कॉन्फिडेंट, बहुत ही स्टेबल हो गया है, लेकिन अभी भी उसने मुझसे वादा किया है कि वो लगातार अपने ऊपर मेहनत करता रहेगा और ज़्यादा फिट होगा, और ज़्यादा अपने नए पॉजिटिव बिलीफ्स को स्ट्रॉन्ग करेगा, और ज़्यादा अपने अंदर कॉन्फिडेंस लेकर आएगा, और ज़्यादा अपने आप को फाइनेंशियली स्टेबल करेगा। मतलब वो अच्छी प्रैक्टिसेस को लाइफ लॉन्ग जो है ना इस तरीके से पालन करता रहेगा इस प्रॉमिस के साथ, क्योंकि अब उसको मेरी ज़रूरत नहीं थी, अब उसको बस अपने साथ की ज़रूरत थी। मेरा रोल एक लिमिटेड होता है सबकी ज़िंदगी में, मेरा रोल ख़त्म हो गया और मैं इस बात से बहुत ही खुश हूँ कि उसने सब चीज़ें मानकर अपनी ज़िंदगी बदल ली और आज वो अपनी नई ज़िंदगी में खुद का मेंटर खुद बन चुका है और लगातार और ज़्यादा अपने आप को बेटर कराए। तो जैसे वो कर सकता है ऐसे आप भी कर सकते हैं।
इस बात को हमेशा याद रखिएगा, बिना किसी दवाई के किसी भी मनोवैज्ञानिक समस्या से बाहर आना बहुत ही आसान है। आप अपना खास ख्याल रखिएगा और इस वीडियो को सबके साथ शेयर कीजिएगा, क्योंकि आपका एक शेयर किसी की ज़िंदगी बदल सकता है, उम्मीद दे सकता है उसको। जैसे इस लड़की की ज़िंदगी में वो उसके मामा भगवान बनकर आए, हो सकता है कि आप भी किसी की ज़िंदगी में भगवान बनकर आ जाएं और उसको उम्मीद मिल जाए और वो अपनी ज़िंदगी बचा ले। अपना खास ख्याल रखिएगा। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में।